आपने अक्सर मार्केट में लोगों को सब्जी के लिए, सामान के लिए या किसी और चीज़ के लिए बार्गेनिंग या मोलभाव करते हुए देखा होगा, लेकिन आपको क्या लगता है कि कानून में भी किसी तरह का मोलभाव होता है? सही सुना आपने, कानून में भी बार्गेनिंग होती है और इस बार्गेनिंग को हम plea bargaining के नाम से जानते हैं। और आज की इस वीडियो में हम इसी plea bargaining के मेन प्रोविजंस के बारे में चर्चा करने वाले हैं, जैसे कि ये है क्या चीज़, इसके अंतर्गत प्रोविजंस क्या होते हैं, इसमें पनिशमेंट क्या होती है और ये किन-किन मामलों में एप्लीकेबल होते हैं। तो बिना किसी अनावश्यक भूमिका के चलिए आरंभ से प्रारंभ करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं हम plea bargaining के प्रोविजंस के मामले में। तो इसको जोड़ा गया था CrPC के चैप्टर ट्वेंटी फर्स्ट ए में, सन 2006 में इसको जोड़ा गया था, जहां पे ये सेक्शन 265 ए से लेके एल तक के प्रोविजंस इसमें दिए गए हैं। तो अगला पॉइंट ये आता है कि इस प्रोविजन को CrPC में ऐड करने का, जोड़ने का पर्पज क्या था या ऑब्जेक्टिव क्या था। तो लॉ मेकर्स के हिसाब से अगर किसी व्यक्ति से कोई भी अपराध गलती या आवेश की वजह से हुआ है और वो पश्चाताप में झुलस रहा है, रिग्रेट में झुलस रहा है, अपोलोजाइज करना चाहता है, तो उसको मौका देने के लिए, अपॉर्चुनिटी देने के लिए ये सेक्शन ऐड किया गया था या ये प्रोविज़न इसमें ऐड किया गया था। तो plea bargaining में होता क्या है कि जो भी एक्यूज्ड होता है, जिसके ऊपर पूरे आरोप लगे होते हैं, उस व्यक्ति ने अपोजिट पार्टी की जो कि कंप्लेनेंट है, इन्फॉर्मेंट है या शिकायत करता है, उससे किसी तरह का सुलह कर लिया, समझौता कर लिया, बात कर ली कि अच्छा एक काम करते हैं, इस पूरे मामले में जो भी आपने मुझ पर आरोप लगाए हैं मैं उनको स्वीकार कर लेता हूं, लेकिन शर्त ये है कि मुझे सज़ा कम से कम मिलनी चाहिए। और इसी पूरे प्रोविज़न को, इसी पूरे प्रोसीडर को plea bargaining के प्रोसीडर के नाम से जाना जाता है। इसमें अदालत का और पार्टीज़ का दोनों का ही टाइम और खर्चा बच जाता है और केवल 2 से 3 पेशी में ही पूरा मामला निपट जाता है। इसलिए ये बहुत ही फ़ायदेमंद, बहुत ही इफेक्टिव टेक्निक मानी जाती है। नेक्स्ट पॉइंट है कि किन ऑफेंसेस के मामले में ये plea bargaining होता है। तो आपको बता दें दो तरह के ऑफेंसेस होते हैं, कंपाउंडेबल और नॉन कंपाउंडेबल। कंपाउंडेबल ऑफेंसेस कम सीरियस क्राइम्स के होते हैं, हीनियस क्राइम के नहीं होते, छोटे मोटे मामले होते हैं। तो इनमें दो पार्टीज मिलके एक आपस में समझौता करके, सुलह करके पूरे मामले को कोर्ट की गाइडेंस में, इसमें कोर्ट का इंटरफेरेंस नहीं होता लेकिन कोर्ट की गाइडेंस होती है, उसमें पूरे मामले को ये सुलह के थ्रू, समझौते के थ्रू संभाल लेते हैं। लेकिन उन नॉन कंपाउंडेबल ऑफेंसेस के मामले में जहाँ पे पनिशमेंट जो होती है वो डेथ सेंटेंस या लाइफ इम्प्रिजनमेंट या फिर 7 साल की इम्प्रिजनमेंट से कम होती है, उन नॉन कंपाउंडेबल ऑफेंसेस के मामले में ये plea bargaining के प्रोविजंस एप्लीकेबल होते हैं। अब अगला प्रश्न इसके स्टेज के बारे में होता है कि आखिर किस पायदान पे, किस स्तर पे ये plea bargaining एप्लीकेबल होता है। तो इसमें ये बताया गया है कि एक ट्रायल कोर्ट में पुलिस की चार्जशीट के बाद और फाइनल जजमेंट के आने के पूर्व कभी भी पार्टीज मिल के आपस में सुलह समझौता करके plea bargaining के एप्लीकेशन दे के मामले को निपटा सकते हैं। और सबसे सेकंड लास्ट पॉइंट के अंतर्गत इसके कंडीशंस के बारे में बात करते हैं कि आखिर plea bargaining के लिए कंडीशंस क्या होनी चाहिए। तो इसमें पहला पॉइंट ये है कि चाहे मुकदमा कंप्लेंट पे हो या पुलिस रिपोर्ट पे हो, दोनों ही कंडीशन में अगर पनिशमेंट डेथ सेंटेंस है, लाइफ इम्प्रिजनमेंट है या फिर सात साल से ज़्यादा है तो plea bargaining एप्लीकेबल नहीं होगा, वो व्यक्ति आवेदन नहीं कर पाएगा, एप्लीकेशन नहीं कर पाएगा। यानी एप्लीकेशन देने के लिए इन मामलों से कम होनी चाहिए पनिशमेंट। दूसरा पॉइंट ये है कि अगर ऑफेंसेस इंडिया के सोशल और इकोनॉमिक कंडीशन या सिचुएशन पे असर डालने वाले हैं, या फिर वो ऑफेंसेस महिला से, किसी वुमेन से या फिर चौदह साल के बच्चे से, चाइल्ड से संबंधित हैं, उससे रिलेटेड हैं, तो इन मामलों में भी plea bargaining का प्रोविज़न एप्लीकेबल नहीं होगा, व्यक्ति इस मामलों में भी एप्लीकेशन नहीं दे पाएगा। और तीसरा पॉइंट ये है कि इसमें जो भी इन्फॉर्मेंट होगा, जो भी अपोजिट पार्टी होगी, उसकी स्वतंत्र सहमति या फिर फ्री कंसेंट अत्यंत आवश्यक है। और चौथे पॉइंट में ये बताया गया है कि ये plea bargaining का प्रोविज़न उन लोगों को अवेलेबल नहीं है जो कि सजा याफ्ता व्यक्ति हैं, जो एक बार पनिशमेंट पा चुके हैं, उनके लिए एप्लीकेबल नहीं है। और सबसे लास्ट वाले पॉइंट में ये बताया गया है कि ये वन टाइम यूज़ राइट है, यानी इसको एक व्यक्ति पूरे जीवन में एक ही बार उपयोग कर सकता है। ये कर्ण के उस बाण की तरह है जिसको अर्जुन के खिलाफ एक ही बार इस्तेमाल किया जा सकता है, इसलिए जब भी कोई व्यक्ति इसको इस्तेमाल करे तो बहुत ही सोच समझ के इस्तेमाल करें। और सबसे लास्ट में बात करते हैं हम इसके अंतर्गत मिलने वाले पनिशमेंट के बारे में। तो इसमें व्यवस्था ये है कि इसमें जो भी पनिशमेंट होगा वो मिनिमम होगा, न्यूनतम होगा, सबसे कम से कम होगा, क्योंकि ये सुलह समझौते के थ्रू होता है। ये इसी शर्त पे होता है कि मैं अपने ऑफेंस को, मैं अपने जो भी मैंने जुर्म किया उसको मैं कबूल कर रहा हूँ, इकबाल कर रहा हूँ, आप हमें कम से कम पनिशमेंट दिलाइए। इसीलिए इस मामले में मिनिमम पनिशमेंट मिलती है। ये उस पनिशमेंट की जो कि पहले से तय है उसकी वन हाफ भी हो सकती है या उसकी वन फोर्थ भी हो सकती है। लेकिन आपको एक राज की बात बता दें कि 60 से 70 परसेंट केसेस में इस मामले में पनिशमेंट जो होती है वो फ़ाइन होती है, यानी फ़ाइन ले दे कर ही मामले सुलह समझौते पर निपट जाते हैं। I hope कि आपको CrPC के इस लेक्चर में plea bargaining के सारे प्रोविजन समझ में आ गए होंगे। बाकी के लॉ से रिलेटेड वीडियोज़ के लिए, टॉपिक्स के लिए, पॉइंट्स के लिए बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।